Hello everyone, I hope you are well. तो एनटीपीसी की तरफ से आईटीआई और डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए अलग अलग ट्रेड और अलग अलग ब्रांच में यहाँ पर वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी की गई है। सबसे पहले मैं बता दूं आपको, ये जो आपकी जॉब है, एक तो ये परमानेंट गवर्नमेंट जॉब होने वाली है, साथ ही इसमें डिप्लोमा और आईटीआई वाले जो फ्रेशर कैंडिडेट है वे एलिजिबल है, तो उनके लिए यहाँ पे गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो इस नोटिफिकेशन के बारे में यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कब से इसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, कौन कौन सी ट्रेड और कौन कौन सी ब्रांच में यहाँ पर वैकेंसी अवेलेबल है। एनटीपीसी के बारे में आप सभी जानते हैं, well known public sector company है, national thermal power corporation limited के नाम से इसे जाना जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सी ब्रांच और कौन कौन सी ट्रेड में यहाँ पर वैकेंसी अवेलेबल है। अगर डिप्लोमा की बात की जाए तो इलेक्ट्रिकल में दो वैकेंसी अवेलेबल है, मैकेनिकल में ग्यारह वैकेंसी अवेलेबल है। यहाँ पे सी एंड आई का मतलब है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स या इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से जिस कैंडिडेट ने डिप्लोमा किया है तो उनके लिए वैकेंसी अवेलेबल है, यानी कि यहाँ पे चार वैकेंसी अवेलेबल है सी एंड आई में। उसके बाद सिविल में एक वैकेंसी अवेलेबल है। आगे इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। बात की, की जाए अगर आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए तो artisan trainee, ITI assistant, assistant material, store keeper trainee. तो यहाँ पे इसमें देखा जाए तो आईटीआई फिटर वा-, आईटीआई फिटर वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर सात वैकेंसी अवेलेबल है। आईटीआई इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए दस वैकेंसी अवेलेबल है। आईटीआई Instrument Mechanic के लिए दस वैकेंसी अवेलेबल है। असिस्टेंट मटेरियल और स्टोर कीपर के लिए यहाँ पर पाँच वैकेंसी अवेलेबल है। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे बात की जाए इसके ट्रेनिंग, ट्रेनिंग और एम्प्लॉयमेंट एंड प्लेसमेंट के बारे में बात की तो डिप्लोमा जो कैंडिडेट है उनको दो साल का ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पर मिलेगा। सिलेक्शन होने के बाद दो साल के ट्रेनिंग पीरियड पर भी रहेंगे, जिसमें आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपये एनटीपीसी के द्वारा पे किए जाएंगे। उसके बाद आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको डब्ल्यू सेवन ग्रेड का पे स्केल के द्वारा आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। वहीं अगर आईटीआई वाले कैंडिडेट की बात की जाए तो आईटीआई वाले कैंडिडेट को भी यहाँ पर दो साल का ट्रेनिंग पीरियड पर इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये एनटीपीसी के द्वारा पे किए जाएंगे। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद उनको डब्ल्यू थ्री ग्रेड के आधार पर आपको सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। अगर बात की जाए इसमें एज लिमिट की, तो एज लिमिट इसमें काफ़ी आपको एक्सटेंशन मिला हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं upper age limit is thirty years as on last date of online application. Thirty year age तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जिन कैंडिडेट की एज थर्टी हो गई है, थर्टी टू से ज़्यादा हो गई है, तो वे भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, एज एक्सटेंशन इसमें काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। अगर बात की जाए इसमें क्वालिफिकेशन की, इस इसेंशियल क्राइटेरिया क्या है क्वालिफिकेशन का, तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए वही है कि full time regular diploma in electrical, electrical and electronics engineering with minimum sixty percent marks. Mechanical वालों के लिए सेम है, सही सेम ऐसा ही है, full time regular diploma in mechanical production engineering with minimum sixty percent marks. वहीं अगर बात की जाए सी एंड आई की, यहाँ पे आप देख सकते हैं सी एंड आई का मतलब यहाँ पे उन्होंने दिया full time regular diploma in instrumentation electronics engineering with minimum sixty percent marks.
Civil में भी सेम है, full time regular diploma in civil engineering में सिक्सटी परसेंट मार्क्स। अगर बात की जाए इसमें आईटीआई वालों के लिए तो आईटीआई में आपका आईटीआई जिन्होंने फिटर फिटर से आईटीआई किया हुआ है तो उनके लिए tenth plus full time ITI course होना चाहिए, यानी कि टू ईयर का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए जो एनसीवीटी एससीवीटी से अप्रूव होना चाहिए। वहीं ऐसे इलेक्ट्रीशियन में tenth plus two year ITI course SCVT NCVT से अप्रूव्ड इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आपके पास होना चाहिए। आईटीआई Instrument Mechanic में भी सेम ऐसा ही है, टेंथ प्लस आपके पास आईटीआई Instrument Mechanic का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो एनसीवीटी एससीवीटी से अप्रूव अप्रूव हो। अब बात की जाए अगर असिस्टेंट मटेरियल की तो इसमें कुछ कंडीशंस हैं। Store keeper training, assistant material और स्टोर कीपर ट्रेनिंग में क्या है, देखिए यहाँ पे N C N C T V T यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है in store keeping plus English typing thirty words per minute और, और आपको होना चाहिए या एक सौ पचास की स्ट्रोक्स पर मिनट, या इसमें आप कर सकते हैं, इसमें आपका होगा tenth plus full time regular ITI course approved by NCVT NCVT, या तो आपने फीटर इलेक्ट्रीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स या Instrument Mechanic से यहाँ पे आपने आईटीआई किया हुआ, प्लस आपके पास इंग्लिश टाइपिंग में थर्टी वर्ड पर मिनट, यानी कि एक मिनट में आप थर्टी वर्ड टाइप करने की आपकी प्रैक्टिस हो, उसके बाद या एक डेढ़ सौ की स्ट्रोक्स की स्ट्रोक्स पर मिनट आपके पास, ये कुछ कंडीशन यहाँ पर है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं desirable qualification proficiency in computer operation and familiarisation with M S Office, यानी कि ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है, वैसे आपको कंप्यूटर नॉलेज में होनी चाहिए। अगर बात की जाए इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की तो सिलेक्शन प्रोसेस डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए इसमें टू स्टेज में आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा। पहली स्टेज में आप देख सकते हैं in first stage aptitude test consisting of 120 question covering general English, quantitative aptitude and reasoning will be conduct which will be qualifying nature. ठीक है, क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम होगा जिसमें आपके 120 क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, इसमें आपका जनरल इंग्लिश, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेकंड स्टेज में आपका टेक्निकल एग्जाम होगा जिसको जिसमें आपके 120 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपका निगेटिव मार्किंग आपका वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखी हुई है। एक चीज़ यहाँ पे आप देखिए, the offer of appointment will be issued based on the merit of stage two, यानी कि जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपका सेकंड स्टेज के एग्जाम के आधार पर होगा, यानी कि जो पहला एग्जाम होगा वो आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा जो फर्स्ट स्टेज में होगा। सेकंड स्टेज में जो आपका टेक्निकल एग्जाम होगा उसी के आधार पर आपको मेरिट में स्थान मिलेगा, उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। निगेटिव मार्किंग इसमें वन बाई फोर की, यानी कि जीरो पॉइंट टू मार्क्स यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है। इन्होंने यहाँ पे minimum qualifying qualifying marks criteria भी दिया है, जिसमें जनरल के लिए फोर्टी परसेंट है, जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए फोर्टी परसेंट है, वहीं S C S T O B C वालों के लिए thirty percent minimum qualifying marks criteria रखा हुआ है। आईटीआई वालों के लिए बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस की तो उसमें तीन स्टेज में आपका एग्जाम होगा। पहली स्टेज में आपका होगा नॉलेज टेस्ट, जो आपका टेक्निकल एग्जाम होगा, जिसमें आपके सेवेंटी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटिव रिलेवेंट डिसिप्लिन से, जैसे फीटर इलेक्ट्रीशियन, तो आपके रिलेटेड ट्रेड से आपके क्वेश्चन पूछ जाएंगे। सेकंड जो आपका पार्ट होगा उसमें क्या होगा, आपका सेकंड पार्ट में आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जिसमें आपके पचास क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपका इंग्लिश, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो तीन स्टेज होगी, part part first, part second. अब आपका पार्ट थर्ड जो होगा, यानी कि उसका जो आपका लास्ट होगा, यानी कि जो आपकी लास्ट स्टेज होगी वो होगी आपकी स्किल टेस्ट। इसमें आपको एक स्किल टेस्ट होगा जो आपको क्वालिफाई करना होगा। वहीं इन्होंने यहाँ पे minimum qualifying minimum qualifying marks criteria भी रखा हुआ है, वही है जो सेम है डिप्लोमा वालों के लिए फोर्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट आपका जनरल और जनरल और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट के लिए और थर्टी परसेंट आपका S C S T O B C वाले के लिए यहाँ पे रखा गया है। स्किल टेस्ट में क्या होगा, स्किल टेस्ट में स्किल टेस्ट आपको अपनी ट्रेड के अकॉर्डिंग देना होगा, जैसे फीटर, इलेक्ट्रीशियन, ठीक है, अपनी ट्रेड के अकॉर्डिंग आपका स्किल टेस्ट होगा। वो आपका जब आपका पार्ट वन और पार्ट टू ये क्लियर हो जाएगा उसके बाद आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं for selection to the artisan trainee will be a skill test on those candidate who have qualified in written test. ठीक है, जो रिटन टेस्ट में क्वालिफाई होंगे उन्हीं का स्किल टेस्ट होगा। The skill test will be qualifying nature only. ये कि क्वालिफाइंग नेचर का टेस्ट होगा, इसे आपको केवल क्वालिफाई करना है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके सिलेक्शन की दृष्टि से। स्किल टेस्ट आपका सिलेक्शन की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है the final merit list will be prepared based on the marks of the written test for those candidates who will qualify in the skill test. यानी कि आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होगी वो आपका रिटन टेस्ट और जो कैंडिडेट स्किल टेस्ट को क्वालिफाई करेंगे उसी के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट को तैयार किया जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो आपका स्किल टेस्ट जो क्वालिफाइंग नेचर का है वो आपका सिलेक्शन की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भले ये क्वालिफाइंग नेचर का है लेकिन ये आपका सिलेक्शन के लिए अहम रोल प्ले करेगा। सिलेक्शन के लिए आपको इस टेस्ट को क्वालिफाई करना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पर ये थी आपकी आईटीआई के सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानकारी। तो लगभग आपकी सभी चीज़ें यहाँ पर इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं कब इसके फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे। तो फॉर्म भरने जो है आपके इसके तेईस अगस्त यानी कि आज से इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं और पंद्रह सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। तो आप अपने फॉर्म भर सकते हैं, आज से आप अपने फॉर्म भर सकते हैं और पंद्रह तारीख पंद्रह तारीख इसकी लास्ट डेट है। ये जो वैकेंसी है ये आपकी Assam के लिए है और I hope आप इसमें सभी कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो ये थी स्टूडेंट में कुछ जानकारी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए all the best, thank you.